चलिए कुछ अलग तरीके से समझे कि बहन का बहुवचन शब्द क्या होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको बहन के बहुवचन शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि बहुवचन किसे कहते हैं ताकि आप बहन के बहुवचन शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि जिस शब्द के रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक से अधिक होने का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। और वहीं पर अगर हम बहन के बहुवचन की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि बहन एक एकवचन होता है और बहन का बहुवचन शब्द बहनें होता है। यानी दोस्तों बहन का बहुवचन शब्द बहनें होता है और यह आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए और इन्हें अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि बहन का बहुवचन शब्द बहनें होता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि बहन किसे कहते हैं। बहन एक हिंदी शब्द होता है जिसका मुख्य अंग्रेजी में अर्थ होता है सिस्टर। बहन एक स्त्री होती है जो आपके माता-पिता की एक अलग जन्मी बेटी होती है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि बहन का बहुवचन शब्द क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि बहन एक एकवचन होता है और बहन का बहुवचन शब्द बहनें होता है। यानी दोस्तों बहन का बहुवचन शब्द बहनें होता है और इन्हें आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप नीचे दिए गए उदाहरणों का उपयोग करें, जैसे कि यह मेरी सबसे प्यारी बहन है। इसके अलावा सुनीता की कुल तीन बहनें हैं। यानी दोस्तों यहाँ पर तीन बहन की बात की जा रही है तो इसका मतलब हुआ कि बहनें एक बहुवचन शब्द होता है। यानी दोस्तों बहन का बहुवचन शब्द बहनें होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि बहन का बहुवचन शब्द क्या होता है। अगर आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।